हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि लीस्ट काउंट कोई भी मेजरमेंट सिस्टम का क्या होता है। लीस्ट काउंट को हम अल्पतमांक भी कहते हैं हिंदी में। तो लीस्ट काउंट जैसे कि आप नाम से ही समझ रहे होंगे कि लीस्ट का मतलब होता है कम से कम और काउंट मतलब होता है काउंटिंग करना। तो मेजरमेंट सिस्टम कितना कम से कम आपको रीडिंग बता सकता है या कितना कम से कम वो मेजर कर सकता है, तो उसको बोलते हैं उस इक्विपमेंट का लीस्ट काउंट। जैसे कि मेरे हाथ में आप स्केल देख रहे होंगे, ये नॉर्मली सभी लोग यूज करे होंगे। तो यहाँ पे वन साइडेड में आपको दिखेगी एमएम स्केल, दूसरी साइड में आपको दिखेगी इंचेस स्केल। तो एमएम स्केल में आपको देख रहे होंगे कि मिनिमम आप इससे वन एमएम तक मेजर कर सकते हैं। वहीं अगर इंचेस स्केल की बात करूं तो यहाँ पे इंचेस स्केल में आपको दिखेगा कि एक इंच के बीच में 16 छोटे डब्बे हैं। तो इसका मतलब एक छोटे डब्बे से आप वन बाई सोलह इंटू वन इंच मेजर कर सकते हैं, मतलब कि एक इंच का सोलहवां भाग मेजर कर सकते हैं। तो उसका लीस्ट काउंट हुआ वन बाय सिक्सटीन।